हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD Job में। एटॉमिक एनर्जी सेंट्रल स्कूल and junior college से vacancy आई है शिक्षक भर्ती की। काफ़ी अच्छी vacancy रहने वाली है, सभी पोस्ट की vacancy है इसमें। आयु जो है यहाँ पर अधिकतम 50 वर्ष रखी गई है। सैलरी की अगर हम बात करें, फिक्स्ड सैलरी है 27,500 जो है आप लोगों को पर मंथ सैलरी यहाँ पर मिलने वाली है। बाकी जो है हम नोटिफिकेशन में चेक करेंगे, क्वालिफिकेशन जो है वो सब्जेक्ट वाइज क्या रहेगी, कैसे जो है वो अप्लाई करना है, सारी चीजें हम देखेंगे विज्ञापन में। ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है, परमाणु ऊर्जा शिक्षण संस्था, department of atomic energy, government of India. इसमें जो है यहाँ पर थर्ड नंबर पर आपको दिखेगा रिक्रूटमेंट, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद ये पेज ओपन होगा। इसमें सबसे ऊपर ही जो है एप्लीकेशन फॉर्म और नोटिफिकेशन दोनों 24 अप्रैल 2024 के हैं, लिंक सामने है, इस पर क्लिक कर लेंगे नोटिफिकेशन चेक करने के लिए। सबसे पहले शिक्षण पद देखेंगे, टीचिंग पोस्ट, पदों का विवरण, वेतन, अधिकतम आयु। पीजीटी के टीचर्स की vacancy जिसमें 27,500 यहाँ पर पे स्केल रहेगी, या फिर आप लोग ऐसे भी पढ़ा सकते हैं कि एक पीरियड जो है वो आपका 220 रुपए आपके यहाँ पर बनते हैं प्रतिदिन के, और आप अधिकतम जो है वो 5 पीरियड यहाँ पर ले सकते हैं। सब्जेक्ट अभी हम देख लेंगे। अधिकतम आयु जो है वो 50 वर्ष है मैन की, और वुमेन की 5 वर्ष छूट है। पैंसठ वर्ष तक जो है सरकारी विद्यालयों से अगर रिटायर्ड टीचर हैं, या फिर केंद्रीय विद्यालय संगठन में कहीं पढ़ाया है, नवोदय विद्यालय में पढ़ाया है, या फिर परमाणु ऊर्जा शिक्षण संस्थान में आपने कभी पढ़ाया है, तो पैंसठ वर्ष जो है अधिकतम उम्र है पीजीटी के टीचर्स की। टीजीटी में जो है यहाँ पर सैलरी 26,250 प्रति माह दे रहे हैं और पर पीरियड जो है वो 210 रुपीज। अधिकतम जो है वो केवल पांच ही पीरियड आप ले सकते हैं। 45 ईयर मैन की उम्र रहेगी और 55 ईयर वुमेन की। बाकी रिटायर्ड जो हैं उनकी 65 ईयर। प्राइमरी टीचर्स संगीत प्रारंभिक शिक्षक 21,250 प्रति माह और पर पीरियड जो है 170 रुपीज। इसमें जो उम्र है 40 ईयर मैन की है और 50 ईयर वुमेन की है। अब देख लेते हैं इसमें शैक्षिक एवं अन्य योग्यताएं। तो पीजीटी के टीचर्स के लिए मास्टर डिग्री के साथ में जो है बीएड मांग रहे हैं।
और यहाँ पर देखें, बारहवीं कक्षा के बाद एनसीईआरटी के क्षेत्रीय शिक्षा संस्थान से बीएड के साथ छह साल का इंटीग्रेटेड पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स किया है तो भी आप एलिजिबल हैं। पीजीटी के साथ में अगर चार साल का बीए बीएड किया है, बीएससी बीएड किया है तो भी आप एलिजिबल हैं। सब्जेक्ट आप देख लें अब कि पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स में किस सब्जेक्ट की vacancy है। पीजीटी में इंग्लिश की, कंप्यूटर साइंस की, मैथ्स की, कॉमर्स, फिजिक्स एंड केमिस्ट्री की। मास्टर डिग्री के साथ में बीएड आपका इसमें मांगा गया है। ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स के लिए ग्रेजुएशन और बीएड परसेंटेज का कोई भी जो है यहाँ पर चक्कर नहीं है, कितनी भी परसेंटेज हो, बस आपका ग्रेजुएशन और बीएड होना चाहिए। सी टेट या टेट मांग रहे हैं या नहीं, अभी तक तो है जो है यहाँ पर नहीं मुझे नजर आया। टीजीटी में जो है इंग्लिश टीचर की vacancy है, टीजीटी में सोशल साइंस टीचर की vacancy है और मराठी टीचर की vacancy है। उसके बाद जो है मैथ्स फिजिक्स की, टीजीटी में बायोलॉजी केमिस्ट्री की, टीजीटी हिंदी संस्कृत की, TGT computer science, TGT elect maintenance electronic maintenance, TGT art की vacancy. आर्ट में जो है ड्राइंग और पेंटिंग या मूर्ति कला या ग्राफिक कला में पाँच साल का मान्यता प्राप्त डिप्लोमा या डिग्री होना चाहिए। स्पेशल एजुकेटर की जो vacancy है तो इसमें बीएड स्पेशल एजुकेशन में आपका होना चाहिए। TGT physical education teacher male की जो vacancy है, फीमेल की नहीं है, केवल मेल की vacancy है। ग्रेजुएशन के साथ में आपके पास बीपीएड होना चाहिए। लाइब्रेरियन के लिए जो है स्नातक की डिग्री और साथ में डिप्लोमा या डिग्री आपका पुस्तकालय में आपके पास हो। इधर लिखा हुआ है कि विशेष बीएड या डीएड या विशेष डीएड की व्यावसायिक योग्यता वाले व्यावसायिक योग्यता वाले उम्मीदवार इन पदों के लिए आवेदन करने के पात्र नहीं हैं। यानी स्पेशल एजुकेटर के लिए बस आपके पास बीएड स्पेशल एजुकेशन में होनी चाहिए, बाकी किसी भी पोस्ट के लिए डीएड या विशेष डीएड आपका नहीं मांगा गया है, केवल जो है बीएड आपका होना चाहिए। प्राइमरी टीचर जो है संगीत की vacancy है, तो संगीत पीआरटी में संगीत में स्नातक डिग्री आपके पास उत्तीर्ण की हो या फिर इसके समकक्ष अगर आपने कोई योग्यता हासिल की है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। बाल वाटिका टीचर्स की भी vacancy है, ट्वेल्थ पास कैंडिडेट साथ में एनटीटी कोर्स किया आपने, डीईसीएड किया है, प्री स्कूल शिक्षा है, कोई भी प्री प्राइमरी लेवल का डिप्लोमा डिग्री है जो कि दो सालों से कम का नहीं होना चाहिए, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। बीएड नर्सरी वाले भी जो है इसमें एलिजिबल रहेंगे।
तो यहाँ पर जो है सी टेट या एस टेट जो है नहीं मांगा गया है, ठीक है। टीजीटी में जो है आपके पास ग्रेजुएशन प्लस बीएड, परसेंटेज का भी कोई वो नहीं है कि कितनी परसेंटेज है। और पोस्ट ग्रेजुएट में भी जो है सब्जेक्ट में मास्टर डिग्री के साथ में बीएड। कैसे जो है सिलेक्शन होगा, तो इसमें लिखित परीक्षा होगी। 50 अंकों के जो है आपके पास वस्तुनिष्ठ प्रकार के जो है क्वेश्चन होंगे। 50 परसेंट या इससे अधिक और 45 परसेंट या उससे अधिक जो है S C S T OBC दिव्यांग अंक प्राप्त करने वाले उम्मीदवारों पर कौशल परीक्षण के लिए विचार किया जाएगा। यानी कि स्किल test जो है वो ले सकते हैं। एग्जाम रहेगा, बाकी जो है कंपलसरी नहीं है कि स्किल test होगा। आगे अगर कैंडिडेट ज़्यादा हो जाते हैं तो इस पर विचार करेंगे। यहाँ पर date पहले से ही डिसाइड है, रिटन test और टाइम सब्जेक्ट वाइज अलग अलग है। और ये जो है एक मई 2024 से स्टार्ट होंगे, तो आप अपना जो है वो सब्जेक्ट और समय और date जो है वो देख लेंगे। लिंक आप लोगों को मैं वीडियो इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूँगी, ताकि आप लोग क्लिक करके और नोटिफिकेशन को पूरा पढ़ें, फिर अप्लाई करना है। तो जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ थी वो मैंने आपको बता दी है। एप्लीकेशन फॉर्म के लिए इन्होंने यहाँ पर लिख ही दिया है, अभ्यर्थियों से अनुरोध है कि इस विज्ञापन के साथ साथ में उपलब्ध गूगल फॉर्म अभी मैं आप लोगों को दिखा दूँगी। इसके जरिए लिखित परीक्षा से पहले ही अपना जो है रजिस्ट्रेशन आपको करवाना है। तो एक बार जो है दोबारा से ऑफिशियल वेबसाइट पर चलेंगे, यहाँ पर रिक्रूटमेंट है, इस पर जो है क्लिक कर लेंगे। और यहाँ पर 24 अप्रैल को सबसे ऊपर है, लिखा है engaging teachers on contract basis in AEC schools and junior college. और ये vacancy है अनुशक्ति नगर मुंबई, मुंबई की vacancy है ये। और बाहरी राज्य के कैंडिडेट, मुंबई से जो बाहरी राज्य के कैंडिडेट हैं बिल्कुल यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन फॉर्म के लिए आपको सेकंड नंबर पर जो दिया हुआ है application for recruitment of teachers on contract basis, contract base की vacancy है, इस पर आपको क्लिक करना होगा। और इस तरीके से जो है एप्लीकेशन फॉर्म आपको ओपन करके दिखा देती हूँ। ये एप्लीकेशन फॉर्म है, कैसे भेजना है नोटिफिकेशन में जो है देखेंगे। तो यहाँ सामान्य निर्देश में लिखा है, उम्मीदवारों को लिखित परीक्षा के दिन संबंधित परीक्षा केंद्र में संपर्क नंबर, ईमेल आईडी, एक पासपोर्ट आकार की तस्वीर के साथ आयु, योग्यता, अनुभव, पत्राचार के पते का विवरण देते हुए आवेदन पत्र जो है वो जमा कराना होगा। और उसके साथ में जो है अंक पत्र और प्रमाण पत्र की फोटोकॉपी भी जो है आपको जमा करवानी है। ठीक है, तो इसका मतलब ये है कि आपको वहाँ जाना होगा।
बाकी बाय पोस्ट जो है, मुझे तो नहीं दिखा है कि इसमें बाय पोस्ट जो है आप भेज सकते हैं। आप दोबारा से पढ़ लेंगे, हो सकता है कहीं पर लिखा हो।